नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है. Britain के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए न्योता भेजा है. ये शिखर सम्मेलन इस बार कॉर्नवॉल में ग्यारह से तेरह जून तक आयोजित किया जाएगा. इस समिट में दुनिया के सात प्रमुख देशों के नेता कोरोना वायरस संकट और जलवायु परिवर्तन से उभरने की चुनौतियों को लेकर चर्चा करेंगे. इस बार जी सेवन के शिखर सम्मेलन में भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को भी मेहमान के तौर पर बुलाया गया है. Britain के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की तरफ से जारी बयान में कहा गया है, दुनिया की फार्मेसी के रूप में भारत पहले से ही दुनिया के पचास फीसदी से ज़्यादा वैक्सीन की आपूर्ति करता है. यूनाइटेड किंगडम और भारत ने कोरोना जैसी महामारी के दौरान एक साथ मिलकर काम किया है. हमारे प्रधानमंत्री लगातार बातचीत करते रहते हैं और पीएम जॉनसन ने कहा कि जी सेवन सम्मेलन से पहले वो भारत का दौरा करेंगे. प्रेस बयान में कहा गया है कि इससे पहले Britain के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन जी सेवन से पहले भारत की यात्रा पर आ सकते हैं. बोरिस जॉनसन को गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए भारत आना था, लेकिन Britain में कोरोना का म्यूटेंट स्ट्रेन सामने आने के बाद उन्होंने अपना भारत दौरा रद्द कर दिया था. दुनिया के प्रमुख लोकतंत्रों के राष्ट्राध्यक्ष साझा चुनौतियों से निपटने के लिए Britain में एक साथ आएंगे. सारे बड़े नेता कोरोना वायरस की मार और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए चर्चा करेंगे. साथ ही ये भी सुनिश्चित करेंगे हर जगह लोग खुले व्यापार, तकनीकी परिवर्तन और वैज्ञानिक खोज से फायदा उठा सकें. बता दें कि जी सेवन दुनिया की सात सबसे बड़ी विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों का समूह है, जिसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, Britain और अमेरिका शामिल है. इसे ग्रुप ऑफ सेवन भी कहते हैं. शुरुआत में ये छह देशों का समूह था, जिसकी पहली बैठक उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी, लेकिन एक साल बाद ही यानी उन्नीस सौ छिहत्तर में इस ग्रुप में कनाडा शामिल हो गया और ये ग्रुप सात बन गया. हर एक सदस्य देश बारी-बारी से इस ग्रुप की अध्यक्षता करता है और सालाना शिखर सम्मेलन की मेजबानी करता है. फिलहाल इस खबर में इतना ही. देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ.